नमस्कार, जय CLC साथियों, मैं doctor Ravindra Yadav, CLC Sikar, team zoology. ठीक है, आज हम ZOOLOGY का जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है उसका सॉल्यूशन देख रहे हैं। टॉपिक है excretory product and their elimination. ठीक है, तो सबसे पहले 91 क्वेश्चन है, select the mismatch pair of excretory substance and their related information. ठीक है, सबसे पहले है ammonia. It is highly toxic and so required large amount of water for its excretion. बिल्कुल सही बात है, हाईली टॉक्सिक होती है, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए इसको रिक्वायरमेंट एक्सक्रीशन के लिए। ओके, उसके बाद में आता है urea, very less toxic than ammonia. Ammonia की कंपैरिजन में लेस टॉक्सिक होता है। ठीक है, तो इसके एक्सक्रीशन में ये कम वाटर की रिक्वायरमेंट होगी तो कंसंट्रेट फॉर्म में इसको एक्सक्रीट करना पड़ेगा, तो ये करेक्ट हो गया। ठीक है, यूरिक एसिड की बात करें तो ये इससे भी लेस टॉक्सिक होता है, कंपैरिजन करें यूरिया के कंपैरिजन में, तो ये किस फॉर्म में होगा, पेस्ट पैलेट के फॉर्म में ये एक्सक्रीट होगा। ठीक है, तो उसके बाद बात करते हैं, तो ये भी करेक्ट हो गया। ठीक है, तीनों करेक्ट हो गई। बाइल पिगमेंट की बात करें, बिलीरुबिन लेस टॉक्सिक होते हैं, बट इनका जो एक्सक्रीशन होता है ये किस फॉर्म में होता है, कैसे होता है, ये होता है जीआईटी से, इंटेस्टाइन से। ठीक है, और इसमें दे रखा है एक्सक्रीट थ्रू यूरिन, तो ये क्या हो गया, मिसमैच हो गया, आंसर हो गया फोर्थ। ठीक है, उसके बाद में देखते हैं next 92, considered about the considered about the following animals and उनके एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या क्या। देखो अमोनोटेलिज्म के बारे में पूछ रहा है कि कौन कौन से ऑर्गेनिज्म जो अमोनोटेलिक होते हैं। ठीक है, मोस्ट ऑफ एम्फीबियंस, तो ये नहीं होगा, इनकरेक्ट हो गया। बोनी फिशेज, क्योंकि बोनी फिशेज तो फ्रेश वाटर में भी होती हैं, इसलिए अमोनोटेलिक हो सकती हैं, ये हो गया। ठीक है, एक्वेटिक इंसेक्ट की बात करें, बिल्कुल करेक्ट हो गया, अमोनोटेलिक होती हैं। और जो इलास्मोब्रांच फिशेज होती हैं ये होती हैं कॉन्ड्रिकथीज, कॉन्ड्रिकथीज। ठीक है, कॉन्ड्रिकथीज फिश है और कैमल है मैमल्स। ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं होगा और फर्स्ट भी नहीं होगा, बी एंड सी आ गया। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, second is correct. Okay, next देखते हैं 93, Ureotelism is exhibited by many animals by converting their ammonia and urea in their hepatocytes. Liver की बात करें, this method of excretion is, देखो जो यूरिया, जो अमोनिया बनती है सेल के अंदर, उस अमोनिया को कन्वर्ट किया जाता है यूरिया में लीवर के द्वारा हेपेटोसाइट्स में, और उसको बोलते हैं साइकिल को, कौन सा साइकिल बोलते हैं, ऑर्निथिन साइकिल। ऑर्निथिन साइकिल से क्या होता है, अमोनिया को किसमें कन्वर्ट करते हैं, यूरिया में, और कहाँ होता है ये, लीवर में। ठीक है, तो ये जो साइकिल करने की जरूरत क्या पड़ी? तो वास्तव में एक्वेटिक एनिमल से टेरेस्टेरियल की तरफ अगर हम इवोल्यूशन को देखें तो उसके लिए क्या एडेप्टेशन की रिक्वायरमेंट थी कि टेरेस्टेरियल एनिमल्स में क्या होता है, वाटर का क्या होता है, उसके पास वैसे ही क्या होता है, कमी होती है वाटर की, तो वाटर कंजर्वेशन की एक एडेप्टेशन है ये मैकेनिज्म जो, तो ये क्या हुआ, adaptations for the water conservation. कौन सा, क्या, कौन सा प्रोसेस, अमोनिया को जो सेल के अंदर प्रोड्यूस हो रही है उस अमोनिया को चेंज किया जाता है किसमें, यूरिया में, ठीक है। तो इसको को बोलते हैं ऑर्निथिन साइकिल, ऑर्निथिन साइकिल। और ये होता कहाँ है, लीवर के अंदर, हिपेटोसाइट सेल्स में, लीवर में। तो करेक्ट आंसर हो गया थर्ड, ठीक है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं 94 की। Considered about the following point regarding the human kidney. Human kidney के बारे में पॉइंट दे रखे हैं, उनको कंसीडर करना है। रेडिश ब्राउन और बीन शेप, बिल्कुल सही बात है, रेडिश ब्राउन बीन शेप होती है। सिचुएटेड कहाँ होती है, बिल्कुल पेल्विक कैविटी में, वो भी बैक साइड में, ठीक है, पेल्विक वॉल के साथ अटैच होती है। और देखें तो लास्ट थोरेसिक होती है और थर्ड लंबर, यानी कि T twelve and L three, इनके बीच में सिचुएटेड होती है, ठीक है। ये लोकेशन है इसकी करेक्ट है। अब देखो five to seven centimetre long and two to three centimetre width, ये गलत हो गया। इसकी लेंथ होती है ten to twelve centimetre, width होती है five to seven and thickness होती है two to three, two to three, width हुई five to seven and thickness हुई, थिकनेस हो जाएगी इसकी टू टू थ्री सेंटीमीटर। तो ये क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। वन ट्वेंटी वन सेवेंटी gram weight होता है, बिल्कुल सही है। रेट्रोपेरिटोनियल पोजीशन है, करेक्ट है। रेट्रोपेरिटोनियल का मतलब होता है कि ये पेल्विक वॉल के साथ अटैच होती है, तो इसके ऊपर पेरिटोनियम की ओनली एक ही कवरिंग जा पाती है, कौन सी, पैराइटल, और वो भी उसकी वेंट्रल सरफेस पे ही, ठीक है। पेल्विक वॉल से ऐसे चिपकी रहती है, उसके ऊपर से पेरिटोनियम निकलती है, ठीक है। तो इनकरेक्ट कौन सा हुआ, सी। तो ऑल करेक्ट है except C, answer second. Okay, 94 हुआ। उसके बाद देखते हैं 95। Select the incorrect match of the structure and their related information, ठीक है। रीनल पेल्विस, रीनल पेल्विस है क्या, पार्ट है यूरेटर का किडनी के अंदर। जो किडनी की जो हाइलम रीजन होता है, हाइलम जो रीजन है, ये देखो, ये जो है यूरेटर, ये हाइलम रीजन है, ये जो पोर, पोर्शन है इसको बोलते हैं पेल्विस, ठीक है। ये रीनल पेल्विस है, ओके।
उसके बाद बात कर रहे हैं माइनर कैलिक्स। माइनर कैलिक्स क्या होता है? सम मेडुलरी प्रोजेक्शंस, यहाँ होती है मेडुलरी पिरामिड और ये ओपन होते हैं, तो यहाँ क्या होता है? माइनर कैलिक्स होता है, ठीक है। Renal column of Bertini, renal column of Bertini क्या होता है कि columnar structure of cortex, cortex है वो मेडुला के अंदर धंसता है तो उससे बनता है रीनल कॉलम ऑफ ब्रिटेनी, ठीक है। मेडुलरी जो रीजन होते हैं, मेडुला होते हैं, मेडुलरी पिरामिड्स होते हैं, उनके बीच में कोर्टेक्स का जो पार्ट अंदर धंसता है उसको बोलते हैं रीनल कॉलम ऑफ ब्रिटेनी। तो ये क्या हो गया? कोलमनर स्ट्रक्चर ऑफ मेडुला नहीं होगा, ये होगा कोर्टेक्स, इनकरेक्ट हो गया ये, ठीक है। Duct of Bellini present in kidney, बिल्कुल करेक्ट है, ये करेक्ट हो गया। वन, सेकंड एंड फोर्थ और थर्ड इनकरेक्ट, तो इन्हें पूछा है इनकरेक्ट कौन सा होगा, तो आंसर हो जाएगा थर्ड। 95 में कौन सा आंसर आ गया? थर्ड। ओके, देखते हैं next 96, select an incorrect statement. Incorrect statement, statement regarding the JG nephron, juxta medullary nephron. अब जेजी नेफ्रॉन क्या होते हैं? जो जिनका लूप ऑफ हेनले क्या होता है? लॉन्ग होता है, जो मेडुला में अंदर तक धंसा रहता है, ठीक है। लूप ऑफ हेनले क्या होता है? लंबा होता है, मेडुला में अंदर तक धंसा रहता है, ठीक है। और इनका जो पोर्शन होता है किडनी में वो 15% तो होते हैं जेजी नेफ्रॉन, फिफ्टीन, फिफ्टीन, 15% होते हैं जेजी नेफ्रॉन, ओके। और इनमें क्या होता है? लूप ऑफ हेनले क्या होता है? लॉन्ग होता है, जो मेडुला में अंदर तक धंसा रहता है, ठीक है। तो लूप ऑफ हेनले लंबा होता है तो उसके चारों ओर मिलने वाली वासा रेक्टा है वो भी लॉन्ग होगी, वो भी डीप मेडुला में अंदर तक रहेगी, ठीक है, वेल डेवलप रहेगी। और इनका मेन क्या होता है इंपॉर्टेंट, लूप ऑफ हेनले जो है जेजी नेफ्रॉन में जितना लंबा होगा यूरिन की कंसंट्रेशन में उतना ज्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि यूरिन का जो कंसंट्रेशन है उसका रिलेशन किससे है? लूप ऑफ हेनले से, ठीक है। करंट काउंटर मैकेनिज्म होती है उस वजह से। तो पहला देखो, Henle loop is longer and reach to deep medulla, बिल्कुल सही है, करेक्ट हो गया। वासा रेक्टा वेल डेवलप होगी, जितना लूप ऑफ हेनले डीप में जाएगा उसके जो सराउंडिंग वासा रेक्टा है वो भी उतनी डेवलप होगी, okay. These are more numerous, more numerous नहीं होते हैं। न्यूमरस कौन से होते हैं? 85% होते हैं। कौन से? कोर्टिकल। कोर्टिकल नेफ्रॉन कितने होते हैं? 85% होते हैं, ये तो 15 होते हैं। तो ये क्या हो गया? इनकरेक्ट हो गया, ठीक है। इनकरेक्ट पूछा था हमसे, तो ये आंसर थर्ड हो गया 96 में, ओके। नेक्स्ट देखते हैं, Normally the R B R B F, renal blood flow, renal blood flow, और रीनल ब्लड फ्लो नॉर्मली कितना होता है, जो हार्ट से निकल रहा है ब्लड, ये हार्ट हुआ, ठीक है, और हार्ट से निकलने वाला ब्लड है उसको बोलते हैं ना कार्डियक आउटपुट, ठीक है। कार्डियक आउटपुट होता है उसका वन फिफ्थ, मतलब ट्वेंटी परसेंट क्या होता है renal blood flow. Cardiac output कितना होता है, लगभग होता है, ठीक है, फाइव थाउजेंड एम एल होता है, तो ये कितना हो जाएगा लगभग eleven hundred to twelve hundred M L लगभग, ठीक है। तो लगभग वन फिफ्थ होता है ट्वेंटी परसेंट। नाइन्टी सेवन में फर्स्ट हो गया, ओके। उसके बाद देखते हैं नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट, ठीक है। Podocyte are present in, podocyte cell कहाँ होती हैं, ये देखो, ये होता है Bowman capsule, cup like double walled structure, ठीक है। ये तो इसकी पैराइटल हुई और एक विसरल लेयर भी होती है इसमें, ठीक है, double walled cup like structure होती है। इसके अंदर क्या होती है, टफ्ट ऑफ, ये डबल वोल्ड है, ठीक है, और इसके अंदर क्या होता है, ये कैपिलरीज होती हैं, कैपिलरीज का टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, ठीक है, कैपिलरीज का गुच्छा होता है, एफरेंट और इफरेंट, ठीक है। तो इसकी जो इनर वॉल होती है इसके अंदर होती हैं सेल्स, पोडोसाइट सेल्स, ठीक है। और इन पोडोसाइट सेल्स होती हैं, इनके बीच में जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं स्लिट पोर, ठीक है, स्लिट पोर, जिसका किसमें जो काम आते हैं किसमें, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में, ओके। तो कहाँ होंगी ये, visceral wall of Bowman capsule, okay. 98 में हो गया सेकंड। 99 की बात करते हैं। Minimum level of urea occur in blood of renal vein but maximum level of urea occur in the blood of, देखो सेल है ये, ठीक है, सेल के अंदर बनी अमोनिया, ओके, ये अमोनिया आई किस में गई, लीवर में, ओके, लीवर में गई ये, किससे गई ये, hepatic, hepatic artery, hepatic artery से गई है, ठीक है। और हेपेटिक आर्टरी से यहां से ये आई हेपेटिक हेपेटिक वेन, और लीवर ने इस अमोनिया को किसमें चेंज कर दिया, यूरिया में चेंज कर दिया, ठीक है, हेपेटिक वेन। अब ये हार्ट के थ्रू वापस से जाएगी किसमें, किडनी में। यहां से ये यूरिया जा रहा है किडनी में, और ये किससे जाएगा, रीनल आर्टरी, ठीक है। और किडनी में से यूरिया तो निकल जाएगा यूरिन से, और बचा हुआ ब्लड हार्ट में जाएगा किससे, रीनल वेन से। ओके, अब क्वेश्चन में दे रखा है कि मिनिमम लेवल होता है रीनल वेन में, क्योंकि मैक्सिमम जो यूरिया था वो तो निकल चुका किडनी से। अब जो यूरिन जो फिल्टर होके जो ब्लड जा रहा है वो रीनल वेन में, उसमें यूरिया होगा ही नहीं क्योंकि वो तो किडनी से निकल गया। अब बात आती है कि मैक्सिमम कहाँ था, तो जब अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट होता है लीवर में, तो लीवर से जो हेपेटिक जो वेन होती है उसमें मैक्सिमम होगा, क्योंकि वह मैक्सिमम अमोनिया कन्वर्ट हो चुकी है किसमें, यूरिया में। तो बात करें तो हेपेटिक वेन के अंदर क्या होगा, मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं 100, which of the following pressure oppose the process of ultrafiltration. Ultrafiltration कहाँ होता है, ये टप टॉप कैपिलरीज हैं, ठीक है, टप टॉप कैपिलरीज हैं, ये ये एफरेंट है, ये इफरेंट आर्टेरियोल हो गया, ओके। और ये होता है डबल वोल्ड बोमन कैप्सूल, ठीक है, बोमन कैप्सूल हुआ। तो यहां से यहां होगा फिल्ट्रेशन, ठीक है, इसको बोलते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। इन पोडोसाइट सेल्स होती हैं जो इसकी विसरल जो लेयर होती है बोमन कैप्सूल की, इसमें से फिल्ट्रेशन होगा। तो देखो कौन कौन सा अपोज करेगा, कैप्सूल के अंदर यहाँ होगा कैप्सूलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो कि फिल्ट्रेशन का अपोज करेगा। दूसरा इन कैपिलरीज के अंदर ब्लड है, उसका जो होता है ब्लड कोलोइडल ऑस्मोटिक प्रेशर, ये भी क्या करता है, अपोज करता है। ये दोनों करते हैं अपोज। और ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ये क्या करेगा, सपोर्ट करेगा, ओके, ये करता है सपोर्ट जीएचपी। तो देखो blood colloidal osmotic pressure and capsular hydrostatic pressure, ये दोनों क्या करते हैं, अपोज करते हैं। तो ये सपोर्ट कौन करेगा, दोनों करेंगे, मतलब ये सपोर्ट करेगा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, और सीएचपी और बीसीओपी ये दोनों अपोज करते हैं। तो हम क्वेश्चन क्या पूछा है कि कौन कौन सा करता है अपोज, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ, सेकंड और थर्ड, ठीक है। ब्लड कोलोइडल ऑस्मोटिक प्रेशर और सीएचपी दोनों क्या करते हैं, अपोज करेंगे, इसलिए फोर्थ आ गया आंसर, ओके। तो हंड्रेड में हो गया फोर्थ।
नेक्स्ट देखते हैं 101, what proportion of nephric filtrate is reabsorbed during the process of urine formation. Urine formation होता है तो कितना जो फिल्ट्रेट है वो रीएब्जॉर्ब होता है, ठीक है। देखो जो ग्लोमेरुलर फिल्टर, फिल्ट्रेशन जो रेट होती है वो होती है one eighty M L, one eighty, sorry, one twenty five M L per minute, ठीक है, 180 लीटर पर डे, ठीक है, 180 लीटर पर डे होता है जीएफआर। उसके बावजूद भी यूरिन होता है one to one point five, one to one point five, one to one point five litre per day, मतलब पूरे दिन में per day 1 to 1.5 litre he urine excrete होता है, जबकि फिल्ट्रेशन कितना होता है 180 लीटर होता है। इसका मतलब 95% से ज्यादा का क्या होता है, रीएब्जॉर्प्शन हो चुका होता है ट्यूबुल्स में, ठीक है, मोर देन 95% का। तो 101 में क्या आ गया, फोर्थ आ गया। नेक्स्ट देखते हैं, which of following is incorrect regarding the absorption of material in PCT of nephron. Nephron के पीसीटी में जो रीएब्जॉर्प्शन होता है उसके रिगार्डिंग कौन सा इनकरेक्ट है, ठीक है, इनकरेक्ट देखना है अपने को। <clears throat> पहला देखो, फर्स्ट है option, it is the site of maximum reabsorption due to large surface area provide by the brush border epithelium, बिल्कुल करेक्ट हो गया। ब्रश बॉर्डर क्यूबोइडल होती है, वो भी ब्रश बॉर्डर क्यूबोइडल एपिथेलियम होती है, जो रीएब्जॉर्प्शन बहुत ज्यादा होता है, सरफेस एरिया ज्यादा होता है, ठीक है, इस वजह से। अब देखो सेकंड ऑप्शन है active absorption of glucose amino acid Na plus, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें देखो एक्टिव किन किन का होता है, एक्टिव, एक्टिव होता है ग्लूकोज, ग्लूकोज, एमिनो एसिड, ठीक है, Na plus, calcium, ये सब एक्टिव होता है। पैसिव किन का होगा, पैसिव रीएब्जॉर्प्शन होता है वाटर का, यूरिया, नाइट्रोजन वेस्ट की बात करें, क्लोराइड, सल्फेट, इनका होता है पैसिव। तो देखो ये एक्टिव किसका, glucose, amino acid, Na plus का बिल्कुल करेक्ट हो गया। Passive absorption of nitrogen waste बिल्कुल करेक्ट हो गया। 70 to 80% absorption of water by active, ये इनकरेक्ट हो गया। एक्टिव के बजाय क्या आएगा, पैसिव। ओके, तो आंसर कौन सा हो गया, ये इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट ही पूछा है, तो आंसर हो गया फोर्थ। 102 में क्या हुआ, फोर्थ आंसर करेक्ट हुआ। Which of the following part of nephron is helpful in maintenance of pH of body? Body की पीएच का मेंटेनेंस की बात कर रहे हैं, पीएच की मेंटेनेंस की बात करें, pH maintenance and ionic balance, pH maintenance and ionic balance के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन सी इवेंट एक्टिविटी होती है? वो होती है ट्यूबुलर सिक्रेशन। ट्यूबुलर सिक्रेशन, और ट्यूबुलर सिक्रेशन में क्या होता है? H plus, K plus and ammonia का क्या होता है? ट्यूबुलर सिक्रेशन होता है। ओके, अमोनियम्स का H plus K plus और अमोनियम, ठीक है। अब बात आती है तो ये तो पीसीटी और डीसीटी दोनों में होती है, ठीक है, ट्यूबुलर सिक्रेशन तो, तो आंसर कौन सा हो गया? फोर्थ। 103 में क्या आएगा? फोर्थ आंसर करेक्ट। ओके, उसके बाद देखते हैं 104, which of following is not a function of DCT. DCT का फंक्शन नहीं है, ठीक है। तो conditional reabsorption of Na plus बिल्कुल होता है डीसीटी में, बाइकार्बोनेट का रीएब्जॉर्प्शन होता है, selective secretion H plus K plus and ammonia बिल्कुल होता है, बट ओब्लिगेटरी एब्जॉर्प्शन वाटर का नहीं होता है। तो 104 में क्या आ गया? फोर्थ हो गया। ओके, उसके बाद देखते हैं 105, consider about the following function, pH maintenance of body. तो इसमें पूछा है कि which of these function are played by the kidney. Kidney में कौन कौन से फंक्शन किडनी प्ले करती है, इंपॉर्टेंट रोल इन फंक्शंस के लिए, किडनी कौन कौन से फंक्शंस के लिए रोल प्ले करती है। देखो पीएच मेंटेनेंस ऑफ बॉडी बिल्कुल करेक्ट बात है, किडनी इस काम को करती है, मेटाबॉलिक वेस्ट को एक्सक्रीट करती है, इरिथ्रोपोएसिस में भी सपोर्ट करती है, रेगुलेट करती है ना, क्योंकि इरिथ्रोपोएटिन, इरिथ्रो, इरिथ्रोपोएटिन, इरिथ्रोपोएटिन जो होता है, इरिथ्रोपोएटिन जो हार्मोन होता है वो कहाँ से सिक्रेट होता है? किडनी से। तो, तो काम करेगी इरिथ्रोपोएसिस में, ऑस्मोरेगुलेशन भी करती है, ठीक है। तो चारों के चारों फंक्शन किडनी करती है, इसलिए आंसर हो गया फोर्थ। ओके, 105 में क्या हो गया? Fourth correct answer. 106 की बात करते हैं, sterol, hydrocarbon, wax are excreted out from the body through, ये सब किसके द्वारा होते हैं? सीबेसियस ग्लैंड के। सीबेसियस ग्लैंड ये सब काम करती है, ठीक है। यहाँ जो पहला ऑप्शन है स्यूडोरिफेरस ग्लैंड, ये तो होती है स्वेट ग्लैंड, स्वेट ग्लैंड होती है ये, स्वेट ग्लैंड, ठीक है। तो कौन सा आ गया? Sebaceous gland. Second option is correct 106 पे। ओके, 107 की बात करते हैं, select the incorrect statement. Incorrect statement की बात कर रहे हैं, ठीक है। An adult excrete 1 to 1.5 litre urine per day, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। Urine is slightly yellow due to urochrome, ये पिगमेंट की वजह से होता है। और पीएच एसिडिक होती है, 6 होती है, बिल्कुल करेक्ट बात है, ठीक है, स्टेटमेंट करेक्ट हुआ। थर्ड देखते हैं, normally 25 to 30 gram urea is excreted out per day, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। अब देखो, presence of ketone bodies in urine generally indicate the kidney failure, ये गलत हो गया। ये किसमें होता है? डायबिटीज में, ठीक है, डायबिटीज के अंदर ऐसा होता है। ओके, तो आंसर फोर्थ क्या हुआ? इनकरेक्ट। तो क्वेश्चन क्या है? इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो आंसर क्या होगा? फोर्थ। ओके, चलो 108 देखते हैं। 108 की बात करें, current counter mechanism does not involves. Current counter mechanism क्या होता है? लूप ऑफ हेनले में जो फिल्ट्रेट है उसका फ्लो एक साइड में होता है, वासा रेक्टा होती है जो पैरेलली होती है उसके, उसमें अपोजिट डायरेक्शन में होता है। इससे क्या होता है? करंट काउंटर मैकेनिज्म। और ये इसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है इसकी? यूरिन को कंसंट्रेट करती है, ठीक है। जो किडनी की जो मेडुला में जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है उसकी कंसंट्रेशन को, ग्रेडियंट को हाई रखना, ये भी इसका काम है, ठीक है। अब देखो, process of concentration of nephric filtrate बिल्कुल करेक्ट हो गया। Process of concentration of urine correct हो गया। Maintenance of high osmolarity in medullary and cortical, ये गलत हो गया। मेडुलरी में क्या करता है? हाई ऑस्मोलरिटी रखती है, इस प्रोसेस से हाई ऑस्मोलरिटी होती है मेडुला में, बट कॉर्टिकल में नहीं होती है। Flow of nephric filtrate and blood of vasa recta in opposite direction of each other, ये करेक्ट हो गया। थर्ड नंबर क्या इनकरेक्ट हुआ? क्यों? क्योंकि मेडुलरी इंटरस्टिशियम में हाई ऑस्मोलरिटी होती है, कॉर्टिकल रीजन में नहीं होती है, ठीक है। कॉर्टेक्स में कितना होता है? 300 ऑस्मोसिस, यहाँ क्या होता है? 1200 मेडुला में, तो सेम नहीं हुआ ना, तो ये थर्ड क्या है? इनकरेक्ट हो गया। 108 में आंसर कौन सा आ गया? थर्ड। ओके, 109 देखते हैं। Which of the following substance is not excreted out through sudoriferous gland, मतलब स्वेट ग्लैंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। स्वेट ग्लैंड में NaCl भी होता है, यूरिया भी होता है, लैक्टिक एसिड भी होता है, एक वाटर भी होता है, बट वैक्स नहीं होता। तो आंसर क्या होगा? सेकंड हो गया 109 में। वैक्स नहीं होगा, वैक्स तो सीबीएसएस ग्लैंड से होगा, ऑयल ग्लैंड से, ठीक है, ठीक है। 1010 की बात, 1110 की बात करते हैं। <clears throat> Which of the following is mismatch, ठीक है। तो इसमें देखो नेफ्रिक फिल्ट्रेट की बात करते हैं, ठीक है, नेफ्रिक फिल्ट्रेट बोमन कैप्सूल और पीसीटी के अंदर क्या होता है, आइसोटोनिक होता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं जैसे जैसे जो लूप ऑफ हेनले है उसकी जो असेंडिंग लिम्ब है, डिसेंडिंग में तो जैसे जैसे नीचे आएगा क्या होता जाएगा, कंसंट्रेट होता जाएगा। असेंडिंग में जैसे जैसे ऊपर जाएगा फिल्ट्रेट क्या होगा, डाइल्यूट होता जाएगा, ठीक है। तो nephric filtrate in descending limb of loop, Henle loop में क्या होता है, हाइपोटोनिक हो जाता है। जबकि बात करें <coughs> नेफ्रिक फिल्ट्रेट जब अपर मोस्ट पार्ट होता है असेंडिंग लिम्ब में तो हाइपोटोनिक होता है, करेक्ट हो गया। उसके बाद आता है nephric filtrate just arrived in DCT, जैसे डीसीटी में एंटर करेगा हाइपोटोनिक ही रहेगा वहां भी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया, हाइपोटोनिक लिखा है तो इनकरेक्ट पूछा है हमसे, मिसमैच्ड, तो कौन सा हो गया ऑप्शन फोर्थ is correct हुआ, ठीक है। तो वन वन जीरो में कितना हुआ, एक सौ दस में फोर्थ हो गया आंसर। आगे नेक्स्ट देखते हैं, वन जीरो ट्रिपल वन की बात करते हैं, एक सौ ग्यारह की। Next, filtration of the blood takes place at, blood का फिल्ट्रेशन कहाँ होता है, बोमन कैप्सूल में, ठीक है। बोमन कैप्सूल के ऊपर क्या होता है, बोमन कैप्सूल होता है, उसके ऊपर ग्लोमेरुलस होता है, और मिलकर क्या बनाता है, मेलपिगियन बॉडीज या मेलपिगियन कार्पसल्स। उस मेलपिजियन बॉडी और कार्पसल्स के अंदर होता है क्या, ये हो गया मेलपिजियन बॉडी, ठीक है, और ये होता है एफरेंट और ये टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, ठीक है। ये क्या है, ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस, ये है बोमन कैप्सूल, और दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, मेलपीजियन बॉडी या कार्पसल्स, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, मेलपीजियन बॉडी। तो 111 में क्या हुआ, फोर्थ आंसर is correct, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 112। Different types of excretory structure and animal are given below. Match them appropriately and mark the correct answer for among those given below. ठीक है, तो देखो इसमें एक साइड में दे रखे हैं एनिमल्स, ठीक है, सेकंड दे रखा है, एक साइड में दे रखे हैं एक्सक्रेटरी स्ट्रक्चर्स, ऑर्गन्स की बात करें तो, ठीक है। देखो प्रोटोनेफ्रिडिया होती है, उसमें क्या होता है, ये प्रोटोनेफ्रिडिया होती है ना स्ट्रक्चर, एक्सक्रेटरी ऑस्मोरेगुलेटरी स्ट्रक्चर होती है, ये होती है किसमें, प्लेटिहेल्मिन्थीज में, फ्लैटवर्म्स में। नेफ्रिडिया का पता है, नेफ्रिडिया होता है किसमें, एनेलिड्स, अर्थवर्म में। मेलपिगियन ट्यूबुल्स होती हैं इंसेक्ट में, कॉकरोच में। ग्रीन ग्लैंड या एंटेनल ग्लैंड होती है प्रॉन में, क्रस्टेशियन में, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा फोर्थ, फर्स्ट ए में फोर्थ हो गया, बी में हो गया थर्ड, ठीक है, ए में फोर्थ हो गया, तो फर्स्ट आंसर करेक्ट हो गया, ठीक है। चलो 112 में फर्स्ट हो गया। 113 की बात करें next, which one of the following statement is incorrect. Incorrect statement की बात कर रहे हैं, ठीक है। The medullary zone of the kidney divided into the few conical mass called the medullary pyramid projecting into the calyx. Medullary जो जोन होता है वो किडनी का, वो डिवाइड होता है किसमें, कोनिकल मासेज में, उसको मेडुलरी पिरामिड बोलते हैं, सही बात है, ठीक है। Inside the kidney cortical region extend in between the medullary pyramids, और उसको बोलते हैं रीनल कॉलम ऑफ बिटेनी। ये रीनल पेल्विस क्या हो गया, इनकरेक्ट है यहाँ पे, तो स्टेटमेंट क्या हुआ, सेकंड इनकरेक्ट, ठीक है। Glomerulus along with Bowman capsule, इसको रीनल कार्पसल्स बोलते हैं, करेक्ट हो गया। Renal corpuscles, PCT and DCT, ये नेफ्रॉन के कौन से रीजन में होते हैं, कोर्टिकल, किडनी के कोर्टिकल रीजन में होती हैं, ठीक है। नेफ्रॉन के पार्ट कौन कौन से, renal corpuscles, PCT and DCT cortical region में होते हैं, लोब ऑफ हेनले कहाँ होता है, मेडुला में, तो ये करेक्ट हो गया। सेकंड क्या है, इनकरेक्ट, तो 113 में आंसर क्या हुआ, सेकंड हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं 114, ठीक है। Match the term given in column first and second and their physiological process. एक साइड में टर्म दे रखी है, सेकंड में उसका फिजियोलॉजिकल प्रोसेस दे रखा है, तो दोनों को मैच करना है और आंसर को देखना है, ठीक है। देखो पीसीटी की बात करें, पीसीटी का काम क्या है, रीएब्जॉर्प्शन करना, मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन होता है 70 से 80% क्या होता है इलेक्ट्रोलाइट, तो पीसीटी का काम हुआ। डीसीटी का क्या काम होता है, आयनिक बैलेंस मेंटेन रखना डीसीटी का काम है, maintenance the ionic balance mechanism, ठीक है। ए में थर्ड हो गया, बी में फोर्थ हो गया। लोप ऑफ हेनले की बात क्या है, लोप ऑफ हेनले काम क्या है, कंसंट्रेट यूरिन बनाना, तो सी में क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। करंट काउंटर मैकेनिज्म का काम है जो मेडुलरी इंटरस्टिशियम होता है उसकी ऑस्मोलैरिटी को हाई बनाए रखा, जो 1200 ऑस्मोसिस होता है ना वो मेंटेन करके रखना, ठीक है। तो maintenance the concentration gradient in medulla, ये काम है किसका, current counter mechanism. Renal corpuscles का काम क्या है, ब्लड का फिल्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो डी में 5, ई के अंदर क्या होगा, सेकंड, तो आंसर क्या हुआ, सेकंड करेक्ट हो गया, ठीक है। 114 का आंसर हो गया सेकंड, ठीक है। 115 की बात करते हैं, We can produce a concentrate या dilute urine, this is facilitated by a special mechanism. जिस मैकेनिज्म से कंसंट्रेट या डाइल्यूट यूरिन प्रोड्यूस होगा उस मैकेनिज्म का नाम क्या है? करंट काउंटर मैकेनिज्म। यूरिन का जो फॉर्मेशन करती है मैकेनिज्म वो क्या है? करंट काउंटर मैकेनिज्म है। और loop of Henle and vasa recta दो उसके अंदर क्या करते हैं? मेन रोल पार्टिसिपेट करते हैं। मेन जो पार्टिसिपेशन है वो किसका है? लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा, ठीक है। ये हो गया loop of Henle, Henle loop, और ये है वासा रेक्टा, ठीक है, वासा रेक्टा, ठीक है। ये दोनों क्या होते हैं? इन दोनों में जो फ्लूइड होता है उसका फ्लो क्या होता है? अपोजिट डायरेक्शन में होता है। इससे क्या होता है? करंट काउंटर मैकेनिज्म प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? Current counter mechanism loop of Henle और वासा रेक्टा में। इसी की वजह से क्या होता है? यूरिन कंसंट्रेट बनेगा इस मैकेनिज्म से, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो 115 के अंदर क्या हो गया? फोर्थ हो गया, ठीक है। 116 देखते हैं question. In nephron water absorption is maximum in, water का जो एब्जॉर्प्शन है वो किस पार्ट में मैक्सिमम होगा? तो जिस पार्ट में मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है पीसीटी के अंदर, देखो जितना फिल्ट्रेट होता है उस फिल्ट्रेट का 99, 95% से भी ज्यादा का क्या हो जाता है? 95% से भी ज्यादा क्या होता है? रीएब्जॉर्ब हो जाता है 95% से भी ज्यादा। और उस 95% में भी लगभग 70% का रीएब्जॉर्प्शन कहाँ होता है? पीसीटी में। जब सबसे ज्यादा रीएब्जॉर्प्शन पीसीटी में होगा तो ऑब्वियसली वाटर का रीएब्जॉर्प्शन भी वहीं ज्यादा होगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा? ठीक है, proximal convoluted tube by obligatory method. तो 116 में क्या आ जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 117, GFR in healthy individual. GFR healthy individual में कितनी होती है? 125 ml पर मिनट, ठीक है, या 180 लीटर पर डे, ओके। तो क्या आ गया? 125 ml पर मिनट आ गया। 117 में सेकंड आ गया आंसर। 118 की बात करते हैं, 118, nitrogenous waste is excreted mainly as. अब देखो इसमें एनिमल्स दे रखा है और उसका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट दे रखा है। फ्रॉग दे रखा है, फ्रॉग से क्या, फ्रॉग में क्या एक्सक्रीट होता है? यूरिया। और दूसरा इसका लार्वा दे रखा है tadpole larva, tadpole larva water में, ठीक है, अमोनिया रिलीज करता है, ठीक है। तो फ्रॉग क्या होता है? यूरियोटेलिक, और टैडपोल लार्वा क्या होता है? अमोनोटेलिक होता है, ठीक है। तो फ्रॉग क्या होता है? यूरियोटेलिक, टैडपोल लार्वा क्या हुआ? अमोनोटेलिक। तो आंसर क्या हुआ? Second is correct. तो 118 की बात हुई। नेक्स्ट देखते हैं, 119, ठीक है। अब इसमें डायग्राम दे रखा है, ठीक है, डायग्राम दे रखा है एक साइड में और डायग्राम से मैच करना है। देखो ए क्या है, ए है column of Bertini, renal column of Bertini, Bertini, renal column of Bertini A. B क्या है, मेडुलरी पिरामिड है बी। बी क्या हुआ, मेडुलरी पिरामिड्स, ठीक है। सी क्या है, कोर्टेक्स है। देखो ए तो कॉलम हुआ, बी मेडुलरी पिरामिड हुआ, सी कोर्टेक्स है, डी क्या है, यूरेटर है, डी यूरेटर हो गया, जहां से यूरिन ब्लेडर में क्या जाएगा, यूरिन जाएगा, ठीक है। डायग्राम के अंदर देखा, ए क्या हुआ, रीनल कॉलम ऑफ ब्रिटेनी हुई, बी क्या है, मेडुलरी पिरामिड है, सी कोर्टेक्स है और डी क्या है, यूरेटर है। तो आंसर फर्स्ट ही हो गया, ठीक है। 119, 119 के अंदर क्या आएगा, first answer correct. Okay, next देखते हैं। <clears throat> Match the column first with column second. Uraemia, last वाला वर्ड देखो, यूरेमिया मतलब यूरिया किसमें है, ब्लड में है, ठीक है। Urea in blood, accumulation of the urea in blood, एक के अंदर फोर्थ हो गया, ठीक है। कीटोन यूरिया यानी कि लास्ट में क्या यूरिया, इसका मतलब यूरिन के अंदर क्या है, कीटोन बॉडी। कीटोन बॉडी किसमें, यूरिन में आ रही है डायबिटीज की कंडीशन में, ठीक है। तो कीटोन बॉडी है यूरिन में, बी में फर्स्ट हो गया। ग्लाइकोसूरिया, ग्लाइकोसूरिया का मतलब क्या है, ग्लूकोज किसमें ज्यादा है, किसमें आ रहा है, यूरिन में, ठीक है। तो ग्लूकोज इन यूरिन, सी के अंदर थर्ड हो गया। ब्लड डायलाइजर, ब्लड डायलाइजर क्या होता है, आर्टिफिशियल किडनी को भी ब्लड डायलाइजर बोलते हैं, ठीक है। तो डी के अंदर सेकंड, तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड is correct 120 में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 121। Consider the, consider the following four statement and select the option there correct identifies the true and false. अब जो स्टेटमेंट दे रखे हैं फोर, उसमें ट्रू एंड फॉल्स को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। चलो देखते हैं। फर्स्ट है atrial natriuretic factor, ANF factor can cause the vasodilation, बिल्कुल सही है। जब जीएफआर बहुत ज्यादा हो जाएगी, बीपी ज्यादा है तो क्या होगा, <clears throat> बीपी ज्यादा होता है ना हमेशा, तो जीएफआर ज्यादा होगा। इस वजह से क्या होगा, जैसे ब्लड का फ्लो तेजी से आएगा एट्रियम में, तो एट्रियम के वॉल से रिलीज होगा एएनएफ, और वो क्या करता है, वेजोडाइलेशन करता है, ठीक है, वेजोडाइलेशन कर देगा वो, तो उससे क्या होगा, बीपी कम हो जाएगी, ब्लड प्रेशर कम होगा। यहाँ क्या दे दिया, इंक्रीज ब्लड प्रेशर, तो स्टेटमेंट क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया, ठीक है।
इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। उसके बाद दे रखा है ऑन एन एवरेज 60 से 70 gram of urea excrete per day, बल्कि ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि पर डे कितना होता है, 25 टू 30 ग्राम, ठीक है, 25 टू 30 ग्राम क्या होता है, एक्सक्रीट होता है यूरिया पर डे। तो ये भी क्या हो गया, सेकंड इनकरेक्ट। थर्ड देखो, sebaceous gland eliminate certain substance, NaCl, urea, lactic acid, ये गलत हो गया। ये तीनों किसका सिक्रेशन है, स्वेट ग्लैंड के हैं, न कि सीबेसियस के। ये भी गलत हो गया। तो यहाँ सीबेसियस की जगह क्या आता, स्वेट ग्लैंड। ओके, फोर्थ देखो, PCT is lined by the simple cuboidal brush border epithelium, उसकी वजह से क्या होता है, सरफेस एरिया ज्यादा होता है, रीअब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा, करेक्ट हो गया। तो आंसर देखो, फर्स्ट क्या हुआ, फॉल्स है, सेकंड भी फॉल्स है, थर्ड भी फॉल्स है और फोर्थ क्या होगा, ट्रू। तो आंसर फोर्थ is answer इसका क्या होगा, फर्स्ट हो गया। ठीक है, तीनों स्टेटमेंट 1 2 3 क्या हो गए, फॉल्स हो गए और फोर्थ क्या, ट्रू हो गया। ठीक है, 121 में क्या हो गया, फर्स्ट। अब बात करते हैं 122 की। Concentration of urine depend upon which organ. देखो यूरिन की कंसंट्रेशन डिपेंड करती है length of loop of Henle. Loop of Henle की जितनी ज्यादा लेंथ होगी, वासा रेक्टा उतनी डेवलप होगी, तो करंट काउंटर मैकेनिज्म उतना ही शानदार होगा। ठीक है, इससे क्या होगा, यूरिन उतना ही ज्यादा कंसंट्रेट बनेगा। ठीक है, तो length of loop of Henle important है, क्योंकि आपको पढ़ा है कि यूरिन के जो कंसंट्रेशन में किसका इंपॉर्टेंट रोल होता है, लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा, और कौन से सबस्टेंस का, NaCl और यूरिया का। ठीक है, तो 122 में क्या हो गया, सेकंड हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं 123, reabsorption of useful substance from glomerular filtrate. ठीक है, तो देखो रीएब्जॉर्प्शन हो जाता है, मैक्सिमम जो यूजफुल सबस्टेंस है उनका रीएब्जॉर्प्शन कहाँ से होता है, तो मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन की बात करें तो मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन होता है पीसीटी से, और इसमें जितने भी यूजफुल होते हैं, मेनली जितने यूजफुल होते हैं ना, उन सभी का रीएब्जॉर्प्शन ये हो जाता है। ग्लूकोज की, एमिनो एसिड की बात करें, ठीक है, तो मैक्सिमम जो यूजफुल होंगे उन सभी का कहाँ हो जाएगा, पीसीटी के अंदर होता है। ठीक है, तो 123 में क्या हो गया, थर्ड। ठीक है, 124 की बात करते हैं। Which part is not filter from glomerular to loop of Henle. देखो ग्लोमेरुलस में कौन सा पार्ट फिल्ट्रेट नहीं होता। देखो ब्लड आया कहां से, ग्लोमेरुलस में, ब्लड में से सेल को छोड़ करके, सेल को छोड़ करके प्लस में प्लाज्मा प्रोटीन को छोड़ दें, प्लाज्मा प्रोटीन को छोड़ दें तो पूरा ब्लड क्या होता है, छन जाता है, ठीक है, फिल्ट्रेट हो जाता है। यानी कि ब्लड की बात करूं तो ब्लड में से सेल्स के जो सेलुलर जो कंपार्टमेंट जो कंपोनेंट होते हैं, सेल कंपोनेंट होते हैं, उनको ब्लड प्लाज्मा को छोड़कर पूरा ब्लड फिल्ट्रेट होता है। अगर प्लाज्मा की बात करूं तो प्लाज्मा में से प्लाज्मा प्रोटीन को निकाल दूं, ठीक है, तो ऐसे कहूं मैं, अगर ब्लड की बात करूं तो ब्लड में से cellular component plus plasma protein को छोड़ करके पूरा ब्लड फिल्ट्रेट हो गया। अगर बात करूं मैं प्लाज्मा की, तो प्लाज्मा में से प्लाज्मा प्रोटीन को छोड़ दूं तो वो क्या होता है, बाकी पूरा प्लाज्मा फिल्ट्रेट होता है, ठीक है, ठीक है। तो उसके अंदर एल्बुमिन और ग्लोबुलिन नहीं होंगी, तो आंसर सेकंड करेक्ट हो गया 124 का, ठीक है। 125 देखते हैं, Which blood vessel take blood away from glomerulus? Glomerulus से कौन सी ब्लड लेके जाएगी? देखो ये है ग्लोमेरुलस, ठीक है, इधर से ब्लड आएगा, ये क्या है, एफरेंट, ओके, और यहां से ब्लड जा रहा है, फिल्ट्रेट होने के बाद की बात कर रहा हूं, ठीक है। फिल्ट्रेट होने के बाद में इधर से तो फिल्ट्रेशन हो गया, फिल्ट्रेट होने के बाद में जो जाता है वो किससे जाता है, इफ्रेंट, इफ्रेंट आर्टेरियोल, ठीक है। तो 125 में क्या हो गया, फोर्थ आंसर हो गया, इफ्रेंट आर्टेरियोल, ओके। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं 126, कोर्टेक्स कंटेन 300 osmosis per litre 300 and medulla contain 1200 osmosis per litre concentration, it is mainly due to. अभी हमने देखा था कंसंट्रेशन का रीजन क्या था, करंट काउंटर मैकेनिज्म, ठीक है। और इसका जो इसमें मेन जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं कौन कौन से सबस्टेंस कर रहे हैं, NaCl और यूरिया, ठीक है। तो 126 में क्या हो गया, फर्स्ट हो गया NaCl and urea, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 127, देखो एंजियोटेंसिन सेकंड, सबसे पहले क्या होगा, रास सिस्टम जो होता है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, उसमें सबसे पहले क्या होगा, जीएफआर जैसे ही कम होगी तो क्या सिक्रिएट होगा, रेनिन रिलीज होगा, ठीक है, जेजी सेल से, जेजी सेल से रेनिन रिलीज होगा, ठीक है। जैसे रेनिन आएगा तो रेनिन कन्वर्ट कर देगा ब्लड के अंदर प्रेजेंट एंजियोटेंसिन, एंजियोटेंसिनोजन, एंजियोटेंसिनोजन एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन फर्स्ट में, ठीक है, एंजियोटेंसिन फर्स्ट फिर एंजियोटेंसिन सेकंड में कन्वर्ट होगा। और ये क्या होता है, वेरी पावरफुल वैसो कॉन्स्ट्रक्टेड होता है, वैसो कॉन्स्ट्रक्टर होता है ये, ठीक है। और बीपी बढ़ जाएगी तो जीएफआर बढ़ जाएगी, ठीक है, रेगुलेशन हो गया। तो 127 में आ गया, ये क्या है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो गया 127 का, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं 128, detrusor muscles is found in wall of, देखो डेट्रूसोर मसल्स कहाँ होती हैं, ये है यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है, ये यूरेथ्रा है, यहाँ स्फिंक्टर होते हैं। Inner wall of urinary bladder, urinary bladder की जो इंटरनल वॉल होती है उसके अंदर जो मसल्स होती है उनको बोलते हैं डेट्रूसोर मसल्स, ठीक है, डेट्रूसोर मसल्स, ठीक है। तो ये किसमें होती हैं, यूरिनरी ब्लैडर में होती हैं detrusors. Fourth answer correct. 128 की बात करें, स्मूथ मसल्स होती हैं वो। 129 देखो next, which one statement is wrong, कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। देखो ammonia is rapidly soluble excrete through the general body surface gills, किस फॉर्म में, अमोनियम आयंस के फॉर्म में, करेक्ट हो गया, ठीक है। इन यूरियोटेलिक एनिमल्स, जो यूरिया का एक्सक्रीशन करते हैं, in liver ammonia is converted in urea, जो लेसर टॉक्सिक होता है कंपेरिजन टू अमोनिया, करेक्ट हो गया। Generally ammonia is excreted without kidney while urea excreted with kidney, बिल्कुल सही हो गया। तो फर्स्ट भी करेक्ट हो गया, सेकंड थर्ड भी करेक्ट हो गया। Generally ammonia excrete without kidney, क्योंकि अमोनिया का एक्सक्रीशन तो बॉडी के सरफेस से होता है, तो किडनी का कोई रोल नहीं है। बल्कि जबकि बात करें हम किसकी, यूरिया की, तो यूरिया को तो कहाँ से कम एक्सक्रीट होना पड़ेगा, किडनी से, ठीक है। अब देखो fourth statement, some animal retain urea in some amount in kidney matrix. Kidney होती है उसकी जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है उसके अंदर कलेक्टिंग डक्ट से कुछ अमाउंट यूरिया का इंटरस्टिशियल फ्लूइड में आ जाता है। वो क्यों आता है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड या मेडुलरी जो इंटरस्टिशियम होता है उसकी ऑस्मोलरिटी को हाई रखने के लिए, ठीक है, 1200 ऑस्मोसिस। तो इसमें देखो some animal retain urea in some amount in their kidney matrix to decrease, अभी डिक्रीज नहीं इंक्रीज आएगा यहाँ, ठीक है, increase osmolarity of their body fluid. तो ये आंसर क्या हो गया, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट, तो पूछा था रॉन्ग स्टेटमेंट, तो आंसर क्या हो गया, फोर्थ हो गया, 129 में फोर्थ, ठीक है, 129 में फोर्थ। 130 देखते हैं, choose correct statement, correct statement देखना है इसमें। Each kidney has nearly 1 million nephron, ठीक है, 10 लाख सही है, स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। <clears throat> Okay, glomerul, glomerulus is a network of capillaries, blood glomerulus होता क्या है? टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, कैपिलरीज का गुच्छा होता है जो बोमन कैप्सूल के अंदर होता है, ठीक है। तो आंसर ये स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, ठीक है। <clears throat> उसके बाद सी देखते हैं, Bowman capsule is a double wall cup like structure enclosing capillaries network. जो बोमन कैप्सूल होता है डबल वॉल होता है, कप लाइक होता है, और उसके बीच में क्या होती है? ग्लोमेरुलस होता है। तो स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। Glomerulus along with Bowman capsule, जब ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल मिलेंगे तो उसको मेलपिजियन बॉडी या मेलपिजियन कार्पसल्स बोलेंगे। ओके, <clears throat> तो आंसर करेक्ट हो गया, ये स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, ठीक है। अब देखो statement E, PCT and collecting duct are connected by the loop of Henle. अब देखो ये होती है पीसीटी, ठीक है, ये पीसीटी है, लूप ऑफ हेनले हुआ, ये डीसीटी हुआ, फिर कलेक्टिंग डक्ट है। तो इसने लिखा है कि पीसीटी और collecting duct loop of Henle से कनेक्ट होती है। ये स्टेटमेंट क्या होगा? इनकरेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि पीसीटी और डीसीटी कनेक्ट होती हैं, न कि कलेक्टिंग डक्ट। तो स्टेटमेंट में कनेक्टिंग डक्ट की जगह कलेक्टिंग डक्ट की तरह क्या आना चाहिए था? इसकी जगह आना चाहिए था डीसीटी, ठीक है। तो ये ई क्या हुआ? फॉल्स हो गया ना, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया ई। पीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट नहीं कनेक्ट होती हैं, पीसीटी एंड डीसीटी कनेक्ट होती हैं लूप ऑफ हेनले से, ठीक है। तो A B C and D क्या होता है? करेक्ट हो गया, ठीक है। तो A B C and D correct हुआ, ई इनकरेक्ट है, ठीक है। तो 130 में आ गया फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं 131, ठीक है। Which one is correct for JGA of nephron? Nephron की जेजीए के रेफरेंस में कौन से करेक्ट हैं, ठीक है। देखो statement, it is regulation of glomerular filtration rate. GFR का रेगुलेशन कौन करती है? जेजीए सेल करती है ना, रास सिस्टम से, रास सिस्टम से तो इसका करते हैं रेगुलेशन, ठीक है, जेजीए सेल। तो आंसर ये स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट हो गया। स्टेटमेंट सेकंड देखो, it is formed by DCT and efferent arteriole. JG जो एपरेटस जो बनता है वो कैसे बनता है? एफरेंट आर्टेरियोल है, इस एफरेंट आर्टेरियोल के साथ में क्या कनेक्ट हो जाता है? डीसीटी, जहां से इनमें आपस में कनेक्शन होता है उस जगह पे क्या बनता है? उस जगह पे बनता है ये जेजी एपरेटस, जेजी एपरेटस, ठीक है, ठीक है। क्यूबिडल, कॉलमनर और लेसिक सेल्स, तीन सेल मिलकर, तीन सेल होती हैं वो मिलकर क्या बनाती हैं? जेजी एपरेटस बनाती हैं, ठीक है। <clears throat> ओके, एफरेंट आर्टेरियोल हो गया, और डीसीटी के अंदर कॉलमनर सेल्स होती हैं, वैसे क्यूबिडल होती हैं पर कुछ जगह कॉलमनर सेल्स बनती हैं, और बीच दोनों के बीच में जो बनती हैं वो लेसिस सेल्स होती हैं, लेसिस, लासी सेल्स, ठीक है। ये तीनों मिलकर क्या बनाती हैं, जेजी एपरेटस बनाती हैं, ठीक है। तो ये करेक्ट हो गया बी बी, ठीक है। A fall in GFR, GFR जैसे कम होती है, GFR can activate the JG cell to release renin, एकदम करेक्ट हो गया। तो ऑल are to, तीनों स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है, जेजी से रिलेटेड है, ठीक है। तो 131 में क्या आ गया, फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट देखते हैं 132। ओके, देखो 132 आइडेंटिफाई करना है, डायग्राम दे रखा है, उस डायग्राम में आइडेंटिफाई करना है A B C and D. देखो ए जो है, ए क्या हो गया, रीनल वेन, ए तो रीनल वेन हुई, बी क्या है, पेल्विस है, ठीक है। उसके बाद में सी क्या है, सी तो इंफीरियर वेना कैवा है, inferior vena cava, inferior vena cava है, ठीक है। और डी क्या है, एड्रिनल ग्लैंड है। तो देखो ए तो रीनल वेन हुई, बी पेल्विस है, ठीक है, सी है इंफीरियर वेना कैवा, ओके, और डी है एड्रिनल ग्लैंड, ठीक है। तो फर्स्ट आंसर is correct हो गया, ठीक है। ए के ऊपर क्या है, रीनल वेन है, बी के ऊपर क्या है, बी जो मार्किंग है वहां क्या है, रीनल पेल्विस बोलते हैं उसको, और सी मार्किंग है इंफीरियर वेना कैवा की, और डी है एड्रिनल ग्लैंड की। तो 132 में आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। ओके, 133 देखते हैं next. Kidney is covered by, हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस किया था किडनी क्या है, रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन है। और रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन का मतलब क्या होता है, जैसे ये पेल्विक वॉल के साथ में अटैच होती है, पेल्विक वॉल के साथ में अटैच होती है, ठीक है, पेल्विक वॉल के साथ में अटैच होती है, ठीक है, पीछे की साइड में। और टी ट्वेल्व और एल थ्री मतलब थोरेसिक, लास्ट थोरेसिक और लंबर थ्री उसके बीच रीजन में होती है। अब पेल्विक वॉल के साथ अटैच हो गई तो इसके ऊपर से पेरिटोनियम जाएगी, ऊपर से पेरिटोनियम जाएगी पैराइटल, और वो भी ओनली वेंट्रल साइड में, ठीक है। तो पैराइटल पेरिटोनियम होगी वो भी ओनली वेंट्रल साइड में, ठीक है। जैसे ये किडनी है, ठीक है, ये वॉल है, बॉडी वॉल, इस बॉडी वॉल के साथ पीछे की साइड में चिपकी हुई है और इसके ऊपर से पेरिटोनियम निकलेगी ऐसे, ठीक है, ऐसे इसके ऊपर से पेरिटोनियम जा रही है, ये बॉडी वॉल से चिपकी हुई है, ये ऊपर से पेरिटोनियम निकल गई, तो केवल एक साइड में पेरिटोनियम आ पाई, आगे वाली साइड में, बाकी ये बॉडी वॉल से चिपकी है, इसके ऊपर से पेरिटोनियम जाएगी, तो ओनली पैराइटल पेरिटोनियम होगी और वो भी उसके वेंट्रल साइड में, ठीक है। तो आंसर 33 में क्या हो गया, सेकंड हो गया, इसीलिए इसको बोलते हैं रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 134, Which of the following structure is impermeable of to water, water के लिए इम्परमिएबल। देखो लूप ऑफ हेनले की बात कर रहे हैं, ठीक है, नेफ्रॉन में देखो ये लूप ऑफ हेनले है, ठीक है, ये लूप ऑफ हेनले का कौन सा पार्ट है, डिसेंडिंग, ठीक है, और ये है असेंडिंग, डिसेंडिंग और असेंडिंग, ओके। अब देखो इधर से फिल्ट्रेट आ रहा है, तो इस डिसेंडिंग है ना, ये डिसेंडिंग जो लूप, डिसेंडिंग जो इसकी जो लिम्ब है वो तो वाटर के लिए परमिएबल, जबकि असेंडिंग है इलेक्ट्रोलाइट के लिए परमिएबल, ठीक है, ये इलेक्ट्रोलाइट के लिए परमिएबल हुई। तो जो डिसेंडिंग में तो परमिएबल है वाटर के लिए, असेंडिंग परमिएबल है इलेक्ट्रोलाइट के लिए। हम बात करें इम्परमिएबल की, तो डिसेंडिंग इम्परमिएबल हुई किसकी, इलेक्ट्रोलाइट की, और असेंडिंग इम्परमिएबल हुई किसके लिए, वाटर के लिए, ठीक है। तो देखो ascending limb loop of Henle किसके लिए पूछा है, वाटर के लिए इम्परमिएबल, तो कौन सी हो गई, असेंडिंग हो गई, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। 134 की बात करते हैं, उसके बाद है 135 की, ठीक है। 135 देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। The functioning of kidney is monitored and regulated by hormonal feedback mechanism. Kidney की जो एक्टिविटीज कौन कौन सी हार्मोनल मैकेनिज्म से होती है, तो देखो एक इंपॉर्टेंट है जो है रास सिस्टम, ठीक है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, इसको जो कंट्रोल करने वाला है ANF system, atrial natriuretic factor. और एक और हार्मोन होता है जो हाइपोथैलेमिक हार्मोन है और पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है, ठीक है, सिक्रेट होता है, उसका नाम है एडीएच या वैसोप्रेसिन, वैसोप्रेसिन, ठीक है, ठीक है। तो हम बात कर रहे थे कि कौन कौन सी हार्मोनल मैकेनिज्म होती है किडनी के रेगुलेशन, जो उसके एक्टिविटीज को रेगुलेट करती हैं, ठीक है। तो पहला तो क्या हो गया था, रास सिस्टम हो गया था, उसका कंट्रोल करने वाला क्या होता है, एएनएफ, ठीक है। और एक होता है हाइपोथैलेमस से रिलीज होता है एडीएच वैसोप्रेसिन, ठीक है। तो देखो जेजीए सेल्स होती हैं, जेजीए एपरेटस और रास सिस्टम उससे रिलेटेड है, ठीक है। हार्ट से रिलेटेड कौन सा हो गया, एएनएफ हार्ट से हो गया रिलेटेड, ठीक है। रास सिस्टम जेजीए एपरेटस से रिलेटेड हो गया, ठीक है। देखो जेजीए जो है एपरेटस वो किसका पार्ट हो गया, रास सिस्टम का, ओके। उसके बाद करते हैं बात हम एएनएफ, एएनएफ किससे रिलेटेड हो गया, ठीक है। जैसे हम बात करें जेजीए है, जेजीए के बाद में जेजीए, जेजीए रिलेटेड है रास सिस्टम से, ठीक है। उसके बाद में है हार्ट से रिलेटेड क्या है, हार्ट, उससे रिलेटेड है एएनएफ, ठीक है। उसके बाद आता है हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस से क्या रिलेटेड है, उससे रिलेटेड है एडीएच या वैसोप्रेसिन, ओके, वैसोप्रेसिन, ठीक है। तो तीन हार्मोनल एक्टिविटीज होती हैं, रास सिस्टम जेजीए सेल से, जेजीए एपरेटस होता है वो उसको रेगुलेट करता है, ठीक है। एएनएफ होता है हार्ट से रिलीज हो रहा है जो रास सिस्टम का अपोजिट होता है, ठीक है, उसको रेगुलेट करता है। और एडीएच होता है या वैसोप्रेसिन हाइपोथैलेमस से आता है। तो देखो <clears throat> तो देखो ये मैकेनिज्म इन्वॉल्विंग करती हैं, जैसे जेजीए हो गया, हाइपोथैलेमस और सी हार्ट, ठीक है। तो आंसर सेकंड इज करेक्ट हो गया। जेजी हो गया रास सिस्टम के लिए, हार्ट से एनएफ होता है <clears throat> उसके लिए हाइपोथैलेमस से क्या होता है एडीएच। और तीनों सिस्टम है जी, तीनों जो हार्मोनल रेगुलेशन है ये किडनी के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है, हार्मोनल तीनों। तो 135 में हो गया सेकंड, ओके। तो हमारा पूरा <clears throat> जो सेशन था ये सॉल्यूशन का वो कंप्लीट हुआ, ठीक है, ओके। जय CLC, thank you.